आगे ठीक रहेंगे हाँ। Hi everyone, welcome back to my channel. I am Bharti और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अगेन एक shopping haul. बट इस shopping haul में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरी वन मंथ में डेली नीड एसेंशियल के प्रोडक्ट जिनकी मुझे ज़रूरत होती है डेली वही। और इस shopping haul में कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जो मैंने रिपीट बाई किए हैं और कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं जो मैंने न्यू बाई किए हैं ना। इसमें जो प्रोडक्ट की स्टार्टिंग प्राइस है ना वो हंड्रेड रुपीज़ से लेकर सिक्स हंड्रेड के अंदर के ही ये सारे प्रोडक्ट हैं। सो, मेरे पास ये फर्स्ट प्रोडक्ट ये है ग्रीन कॉफ़ी पाउडर और ये 200 ग्राम का जो मैंने अमेज़ोन से बाई किया है और इसकी प्राइस है फोर हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज़। जब मैंने इसको अमेज़ोन से बाई किया था ना तब इसकी प्राइस मतलब डिस्काउंट चल रहा था, तब ये मुझे कुछ वन हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़ का ही पड़ा। और ये प्रोडक्ट मैंने फर्स्ट टाइम बाई किया है। एंड सेकंड है ये कॉटन रोल। तो कॉटन रोल ये है 200 ग्राम का और ये मैंने बाई किया था अमेज़ोन से। और इसको बाय करने के पीछे मेरा सिर्फ वन एंड ओनली एक ही मोटिव होता है, अपना फेस क्लीन करना और अगर मुझे कहीं ज़रूरत लगे तो वहाँ यूज़ करना, क्योंकि जो कॉटन पैड्स होते हैं ना इसके मैंने जितने पैसे पे किए हैं ना वो कॉटन पैड्स इससे भी ज़्यादा महंगे होते हैं और वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। बट ये कुछ अच्छी खासी चल जाती है, मुझे तीन से साढ़े तीन महीने अच्छी खासी चल जाती है। और इसके एक्चुअल प्राइस मैं इधर मेंशन करूँगी। नेक्स्ट ये सिंपल के माइसेलर वाटर जो मैंने बाई किए हैं अमेज़ोन से, क्योंकि अमेज़ोन पर सेल चल रहा था तो उसमें डिस्काउंट प्राइस पर ये अच्छे थे और इस पर इसकी प्राइस थी और two hundred thirty five rupees. But इस पर जो इसकी प्राइस मेंशन है वो है फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़। तो कम प्राइस का था ये, जस्ट उसका हाफ था। तो मैंने सोचा क्यों ना इसको बाई कर लिया जाए, तो मैंने एक बाई किया, उसके साथ एक और भी बाई किया, क्योंकि अधिकतर ये अमेज़ोन पर अनअवेलेबल ही होता है। और जो अदर ऐप्स होते हैं ना, अगर आपको उनसे भी बाय करना है तो उन पर इसकी प्राइस थोड़ी हाई रहती है और प्लस उसके डिलीवरी चार्जेस भी होते हैं, like sixty to seventy rupees उसके डिलीवरी चार्जेस होते हैं। तो ये इक्वली फोर हंड्रेड के नज़दीक ही हो जाते हैं। दैट्स वाई मैंने दोनों को एक साथ बाई किया है, जैसे कि कभी अगर वो अनअवेलेबल रहे और मुझे ज़रूरत हो तो मैं एक से काम चला लूँ, ख़त्म हो जाए तो, और जब तक ये ख़त्म हो मैं नेक्स्ट नया बाय कर लूँ। एंड इसके ऊपर मैंने कंप्लीट रिव्यू वीडियो भी शेयर किया है, अगर आपको देखना है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी। एंड ये जो माइसेलर वाटर है ना, ये आपके फेस से सिर्फ धूल मिट्टी को क्लीन करते हैं और अगर आपने नॉर्मल मेकअप किया हुआ होता है ना तो ये उसको भी क्लीन करते हैं। बट अगर आपने वाटर प्रूफ मेकअप किया हुआ होता है ना तो ये उसको क्लीन नहीं करते हैं, क्योंकि अभी कुछ टाइम पहले मैंने एक वाटर प्रूफ काजल यूज़ किया था, तब मैंने उसको रिमूव करने के लिए इसको यूज़ भी किया था, बट उस पर वर्क नहीं किया। तो ये सिर्फ और सिर्फ फेस को क्लीन करते हैं और नॉर्मल जो मेकअप आप करते हो ना उस मेकअप को ये क्लीन करते हैं। नेक्स्ट है ये पैराशूट का बॉडी लोशन। इस पर लिखा है ये ड्राई स्किन के लिए है, बट मैंने इसको अपनी ऑयली स्किन पर यूज़ किया है। ये बहुत ही अच्छा है, भले इन्होंने लिखा है ड्राई स्किन के लिए है, बट सीरियसली ये ऑयली स्किन के ऊपर भी अच्छे से वर्क करता है। और इसकी क्वांटिटी है 400 हंड्रेड एमएल की, बट ये बहुत ही सस्ता था। और इसकी एक्चुअल प्राइस अगेन ये विवेल का बॉडी लोशन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है, इस वजह से इस बार मैंने सिर्फ़ और सिर्फ इसका इंग्रेडिएंट का टाइप चेंज कर दिया है। पिछली बार मेरे पास एलोवेरा वाला था और इस बार मेरे पास लेवेंडर और आलमंड वाला है, तो इसको भी यूज़ करके देखूँगी कैसा है और उसके बाद इसका भी कंप्लीट रिव्यू वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये एस टी बोटानिका का एप्पल साइडर विनेगर, तो एप्पल साइडर विनेगर अभी जिन लोगों की ऑयली स्किन होती है ना, उनको गर्मी में बहुत ज़्यादा नीड होती है इसकी, क्योंकि ये ऑयली स्किन से ऑयल को कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। दैट्स वाई मुझे ये पसंद है। और ये एस टी बोटानिका का एप्पल साइडर विनेगर जो है ना, ये बजट के अंदर भी है और ये अच्छे से वर्क करता है। आप इसका यूज़ करके कैसे आपकी ऑयली स्किन है उसको कंट्रोल कर सकते हो, तो उसका भी मैंने एक सेपरेट वीडियो शेयर किया है, मैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये है मेरे पास काया के फेस वाइप्स और जो मैंने फर्स्ट टाइम बाई किए हैं, और ये है थर्टी वाइप्स और इसकी प्राइस कुछ है one hundred thirty rupees only. और इससे पहले मैंने काया के अदर प्रोडक्ट जो हैं तीन प्रोडक्ट वो भी मैंने यूज़ किए हुए हैं। दैट्स वाई मैंने काया का ये फेस वाइप्स बाई किया है कि ये कैसा है। नेक्स्ट है ये वाओ स्किन साइंस का पील ऑफ मास्क, और इसका मैंने एक कंप्लीट रिव्यू वीडियो आपके साथ शेयर किया है, उसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब आप सोच रहे होंगे कि इसका रिव्यू वीडियो मैंने आपके साथ बहुत पहले शेयर किया था और अभी मैं आपके साथ मतलब इसका shopping haul शेयर कर रही हूँ। तो ये shopping haul शूट करने में मैं बहुत ज़्यादा डिले हूँ, इस वजह से मैं अभी shopping haul आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इसके साथ मुझे ये और एक गिफ्ट हैम्पर भी था, बट इसके अंदर क्या है मैंने एक्चुअल में खोल के नहीं देखा है। तो इसके अंदर ही एक विटामिन सी वाला फेस वॉश एंड ये है एक ऑनियन वाला शैम्पू। मेरे पास लेमन ग्रास वाला ऑयल, इसका भी मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर किया है। और इसके साथ एक गिफ्ट और था, एल्प्स गुडनेस वाला डायमंड किट जो था वो इसके साथ गिफ्टेड था। एंड साथ ही डर्मडॉक का जो किट है ना, ये भी इसके साथ गिफ्ट था, तो उसका तो मैंने आपके साथ एक रिव्यू वीडियो पहले ही शेयर कर दिया था, इसका भी किया है, बट इसको मैंने नहीं देखा है कि इसके अंदर क्या है। तो इसके अंदर है एक बीस परसेंट वाला विटामिन फेस सीरम है और टेन परसेंट वाला नियासिनामाइड है एंड टू परसेंट वाला सैलिसिलिक फेस सीरम है। तो ये तीनों ही ऑयली स्किन के लिए अच्छे होते हैं। और ये पाउच है तो इनको यूज़ करके देख सकती हूँ मैं कि हाँ ये मुझे अपने फेस पर सूट होंगे या नहीं सूट होंगे। देन अगर मुझे मन किया तो मैं इनके बड़े पैक भी बाय कर लूँगी। नेक्स्ट मेरे पास है ये वाई एम का सनफ्लावर ऑयल, और ये मैंने रिपीट बाय किया है क्योंकि ये मेरी अंडर आर्म वाइटनिंग सीरीज़ वाला जो पार्ट चल रहा है ना, उसमें इसका एक इम्पोर्टेंट रोल है। और इसका भी मैंने कंप्लीट रिव्यू वीडियो आपके साथ शेयर किया है। एंड ये जो सनफ्लावर ऑयल है ना, इसकी वजह से मेरे फेस पर मुझे पहले बहुत ज़्यादा डार्क स्पॉट हुआ करते थे, इसकी वजह से ही वो फेड हुए हैं।
नेक्स्ट है द मॉम्स को के शैम्पू एंड कंडीशनर। मैंने अभी तक इनको एक बार भी यूज़ नहीं किया है, ये एकदम सील पैक है और ये दोनों कॉम्बो थे, तो ये कुछ इस टाइप के कंटेनर में सात आए थे। नेक्स्ट है ये सेफ का रीयूजेबल मेस्ट्रल कप जो मैंने purplle से बाई किया था और इसका भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया है। नेक्स्ट है मेरे पास एगारो का पेडल ब्रश। फर्स्ट टाइम मैंने वुडन कॉम को छोड़ के ये नायलॉन ब्रिसल्स वाला पेडल ब्रश बाई किया है, क्योंकि अभी दिन को दिन हेयर की जो लेंथ है ना वो थोड़ी ज़्यादा लॉन्ग होती जा रही है और हेयर भी बहुत ज़्यादा थिक होते जा रहे हैं, तो वो जो वुडन कॉम है ना उसका कुछ समझ नहीं आ रहा है मुझे। और साथ ही जो वुडन कॉम होते हैं ना इस टाइप वाले पेडल ब्रश के, तो वो कुछ सही जम भी नहीं रहते, मतलब बाय करने में थोड़ा अजीब सा लग रहा था। That's why मैंने सोचा पहले क्यों ना इस टाइप का कुछ बाय कर लिया जाए, अगर कंफर्ट हुआ, अच्छा हो गया, आदत हो गई, तब फिर मैं वुडन वाला बाय करूँगी। सो, ये बहुत ही प्यारा है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। पीछे से इसका फिनिश बहुत ज़्यादा स्मूथ है और नीचे से कुछ ये इस टाइप से दिखता है, ये बटरफ्लाई बना हुआ है एंड यहाँ पर एकदम सिल्वर कलर में इसका नाम मेंशन है पूरा ही और ये पेडल ब्रश की लेंथ इतनी है। सो, ये लॉन्ग हेयर के लिए अच्छा है और कंफर्ट भी है, इसको यूज़ करना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे। और ये कुछ इस टाइप की पैकिंग में आया था। नेक्स्ट ये है मेरे पास लेदर का बेल्ट। लुक एट this, ये कितना प्यारा लगता है ना, ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। बट मुझे इसका ये जो लॉक है ना ये थोड़ा सा अजीब लगता है, बट it's okay, ये अच्छा है। और मैंने जब इसको बाई किया था ना तब मुझे इसकी सिक्स मंथ की वारंटी मिली थी। अगर मैं इसको सिक्स मंथ रेगुलरली यूज़ करती हूँ और इस बेल्ट के मतलब कुछ भी हो जाता है, लाइक कि टूट वगैरह जाता है, तो मैं वापस इसको वारंटी पीरियड के लिए भेज भी सकती हूँ, जिससे वो मुझे वापस इसको सही करके या तो नया देंगे या फिर सही करके देंगे। तो ये अच्छा है, अभी तक मैंने इसको बहुत बार यूज़ किया। और बहुत बार ऐसा होता है ना कि आप बेल्ट को यूज़ करते हो और बेल्ट को यूज़ करने के बाद यहाँ पर निशान हो जाता है, तो इस पर इस टाइप से कोई भी निशान नहीं हुआ है, जबकि मैंने इस बेल्ट को बहुत बार यूज़ किया है। लास्ट not the least, जो मैंने flipkart से शूज़ बाई किया था ना वो भी बहुत ज़्यादा गंदे हो गए हैं, तो मैं सिर्फ़ और सिर्फ उनके इमेज शेयर कर रही हूँ इधर। ये मैंने शूज़ flipkart से बाई किए हैं और ये शूज़ बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, चाहे तो आप इनको डेली वेयर कर सकते हैं, जिम के लिए यूज़ कर सकते हैं, रनिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इनको कभी-कभी स्टाइलिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल और अच्छे हैं और बहुत ही ज़्यादा सस्ते भी हैं ये। सो, मैं इनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आपको लेना है तो आप वहाँ से जाकर चेकआउट कर सकते हो। और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye and take care, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।